क्या कभी आपने पहले बिसी बेले भात खाया है? बहुत ही सही बनता है, टेस्ट में लाजवाब होता है, One pot meal है और इसे खिचड़ी समझने की गलती बिल्कुल भी मत करना। इसके साथ हम बनाएंगे वेजिटेबल रायता, जो इसकी जान है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक प्रेशर कुकर। आज मैं इसे शॉर्टकट तरीके से बना रही हूँ, वैसे इसे बनाने का प्रोसेस काफ़ी लॉन्ग होता है। तो सबसे पहले मैंने वन टेबल स्पून ऑयल लिया। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाता है उसमें आप डाल दें राई और जीरा, जो कि हाफ हाफ टी स्पून है, और गैस एकदम स्लो रखना। उसके बाद हम डालेंगे कुछ सूखी लाल मिर्ची। इसके साथ मैंने एक हरी मिर्ची ली है और उसके अंदर हम डालेंगे काजू। तो मैंने यहाँ पे छः से सात काजू लिए हैं, जिसे बीच में से इस तरह टुकड़ों में कट कर लिया है। आप काजू की जगह पीनट्स भी ले सकते हो, बट काजू और पीनट डालना ज़रूरी है ताकि टेस्ट काफ़ी अच्छा है। उसके बाद चार कलियाँ लहसुन की ली और उसे इस तरह कट कर कर इसके अंदर डाल दिया। लहसुन को अच्छे से कुक कर लेंगे, कच्चा नहीं रहना चाहिए। हाँ, लेकिन इस चक्कर में आप काजू मत जला देना, काजू जलने नहीं चाहिए। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक medium size का Onion, जिसे मैंने स्लाइस कट करके डाला है। आप यहाँ पर जो स्मॉल साइज़ के Onion आते हैं, जो साउथ इंडियन रेसिपीज़ में स्पेशली यूज़ होते हैं, वो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। और अगर आप Garlic और Onion नहीं खाते हो तो वो टोटली स्किप कर सकते हो। उसके बाद आप अपने मनपसंद वेजिटेबल्स डाल दें। तो टोटल वेजिटेबल्स की जो क्वांटिटी है वो 1 cup है। मैंने वेजिटेबल्स में आलू, लौकी, गाजर, मटर और टमाटर लिए हैं। टमाटर डालना ज़रूरी है। एक मीडियम टू बिग साइज़ का टमाटर है और 10 से 12 मैंने Curry leaves ली है। उसके साथ ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून डेसिकेटेड कोकोनट या फिर फ्रेश कोकोनट को ग्रेट करके ले सकते हो। बेसिक मसाले में मैंने यहाँ पर Red chilly powder, हल्दी, Kashmiri mirch powder, coriander powder, salt और हींग डाला है। उसके साथ हम डालेंगे बिसी बेले भात का पाउडर। अगर वो नहीं है तो 1 टेबल स्पून जितना आप सांभर मसाला ऐड कर सकते हैं, उससे भी अच्छा बनता है। और एक बार मैंने उसके साथ बनाया भी है। ये मसाला अगर आपको नहीं मिलता है मार्केट में, जैसे बिसी बेले भात का, तो आप सांभर मसाला इजीली यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से 2 से 3 मिनट के लिए कुक किया मसाले के साथ एकदम स्लो गैस पे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें भीगे हुए चावल और Tuwar dal, जो कि one fourth cup one fourth cup है। मतलब 1/4 cup rice लिया और 1/4 cup tuwar dal लिया, जिसे वॉश करने के बाद आधे घंटे के लिए भिगो देना है। तो जितना आप दाल राइस ले रहे हो उसका 4 गुना पानी लेना है। जैसे अगर मैंने 1/4 cup rice लिया तो उसका 4 गुना होता है 1 cup water, और दाल भी 1/4 cup लिया तो उसका 4 गुना होता है 1 cup water. तो टोटल मैंने यहाँ पर 2 cup पानी मिला दिया, अच्छे से मिक्स किया, टेस्ट कर ले। नमक या कुछ भी आपको कम लग रहा है तो एट this stage आप इसमें ऐड कर ले। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे, हाई फ्लेम पे 3 विसल लेंगे।
तो जब तक कुकर में से प्रेशर निकल रहा है, ठंडा हो रहा है कुकर, हम बनाएंगे मिक्स वेजिटेबल रायता, जिसके लिए फ्रेश कर्ड लेना है। उसमें आप अपने पसंद के वेजिटेबल्स डाल दें। मैंने यहाँ पर कैप्सिकम, अनियन और कैरेट लिया है। उसमें डालेंगे jeera powder, black salt, black pepper और रेगुलर सॉल्ट और Coriander leaves डालेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये रायता आपको मतलब इमीडिएटली बनाना है, बनाकर एक दो घंटा नहीं छोड़े तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। कर्ड बना ले, मतलब कर्ड साइड में रेडी कर ले और वेजिटेबल्स को कट करके रख ले। जैसे ही बीसी बेले भात आपका रेडी हो जाता है, बस वेजिटेबल्स, कर्ड और मसाले ऐड करके इसे इंस्टेंटली इंजॉय करना है। तो कुकर का प्रेशर निकल गया है और अब इसे खोल कर देख लेते हैं। तो जितना मुझे पानी चाहिए, कंसिस्टेंसी जितनी चाहिए मुझे बिल्कुल वैसी ही है इसकी। अगर आपको ये टाइट लग रहा है तो आप इसमें गर्म पानी ऊपर से ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से ही रहती है, क्योंकि इसे हमें रायते के साथ इंजॉय करना है या फिर कर्ड के साथ इंजॉय करना है, तो कंसिस्टेंसी आप ऐसी ही रखिए। सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे इमली का पानी। इमली का पल्प जो है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो और बहुत सारा Coriander leaves डालेंगे। मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून जितना इमली का जो पल्प का पानी रहता है वो डाल दिया है। खट्टा आपको जैसा पसंद है आप वैसे डालें। बस सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें और गर्मा गर्म इसे रायते के साथ इंजॉय करें। अब काफ़ी लोग सोच रहे होंगे मैम ये क्या है, ये खिचड़ी तो बनाई है आपने मिक्स वेजिटेबल की, नहीं, इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अलग आता है और ये बहुत ही फुलफिलिंग होता है। लंच में अगर आप बनाओगे ना आपको इवनिंग तक भूख नहीं लगेगी। ये वन पॉट recipe है, इसे आप लंच में इंजॉय करो। recipe अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। राधे राधे।